जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, नया वर्ष शुरू हो चुका है और नए वर्ष का प्रथम माह जनवरी का महीना भी शुरू हो चुका है। ये नया वर्ष आपके लिए मंगलमय हो, आपके जीवन में हर सुख आपको प्राप्त हो। ये महीना आपके जीवन को सुखों से सजा रहा है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस पहले महीने जनवरी महीने के 2021 के कुंभ राशिफल के बारे में कि इस महीने में क्या खास आपके लिए होने वाला है। जानेंगे सब कुछ विस्तार से। बस आपसे छोटा सा निवेदन है, सबसे पहले तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ प्राप्त होती रहेंगी। तो दोस्तों, कुंभ राशि की हम बात कर रहे हैं जनवरी माह 2021 की। इस राशि के लोगों के लिए ये जो पहला महीना है ये बेहद अच्छा भी रहने वाला है और कुछ सावधानियां भी आपको रखनी होंगी। हर तरह से ये अनुकूल महीना आपके लिए कहा जा सकता है। अगर देखिए सेहत देखी जाए तो सेहत के मामले में ये महीना बेहद अच्छा रहेगा। सेहत संबंधी परेशानियां कम देखने को मिलेंगी, उन समस्याओं से आपको निजात मिलती हुई दिखाई देगी। लेकिन सावधानी ज़रूर बरतनी चाहिए। ऐसा नहीं सेहत अच्छी रहेगी तो आप सेहत का ध्यान ही ना रखें। और यदि हम कुंभ राशि के लोगों की रोमांटिक लाइफ की बात करें तो ये समय कुंभ राशि के लिए हर तरह के कंफ्यूजन दूर करने का समय हो सकता है। इस समय आप अच्छे निर्णय ले पाएंगे और किसी भी तरह के मतभेद यदि किसी से चल रहे हैं, फिर वो चाहे आपके प्रेमी से हो, जीवन साथी से हो, मित्र से हो, तो उन सभी मतभेद को दूर करने का प्रयास आपको ज़रूर करना है। सफलता मिलने के आसार बहुत अधिक बने हुए हैं। और जो जातक प्रपोज करने का प्लान बना रहे हैं वो इस दौरान बड़े उत्साहित, बड़े ऊर्जावान रहने वाले हैं अपने प्रेम का इजहार करने के लिए। तो उनके लिए भी ये समय है, ये काफ़ी अच्छा है। जो शादीशुदा जातक हैं इस राशि के, उनके लिए भी समय काफ़ी अच्छा रहेगा। जो भी अनबन थी वो सभी अनबन इस दौरान समाप्त हो जाएंगी। बस आप थोड़ा सा विनम्रता से काम लें, फिर देखें बात आपकी बन ही जाएगी। नौकरीशुदा लोगों के लिए, जो नौकरी करने वाले लोग हैं, व्यवसाय करने वाले लोग हैं, उनके लिए भी ये जो समय है ये कई तरह से अनुकूल आपके लिए रहने वाला है। इस महीने में आपका जलवा परवान चढ़ सकता है, आकर्षण बढ़ेगा आपके अंदर। करियर में बदलाव की इच्छाएं आपकी प्रबल हो सकती हैं। आप अपने करियर में कुछ बदलाव करना चाह सकते हैं। और देखिए ये महीना जो आपसे जलने वाले लोग हैं उनको पटकनी दे सकता है।
आलोचकों की बखिया उधेड़ सकता है। ऐसा ही महीना ये आपके लिए साबित हो सकता है। लेकिन कुछ पुराने झमेले भी इस तरह जिन्न की तरह जिंदे हो सकते हैं, तो कुछ पुराने झमेलों से आपके बचकर रहना होगा, जिन्हें आप भूल चुके हैं, जिन्हें आप अवॉइड कर चुके हैं। ऐसे कुछ चीज़ें भी आपके सामने आ सकती हैं। लेकिन फिर भी खुशियों में वृद्धि होने की पूरी संभावना है। आप जो कोशिश करेंगे वो कोशिशें आपकी रंग लाएंगी और आपके जीवन में फूल खिलाएंगी। नई उम्मीदों को पंख लगेंगे, लेकिन खर्चा भी बढ़ेगा। नई उम्मीदों को पंख लगेंगे तो दिल में एक खुशी होगी, आप कुछ नया करने जा रहे हैं, आप अपनी जीवन में एक नई शुरुआत करने जा रहे हैं, तो खर्चा भी साथ में होने वाला है। तो खर्चे को थोड़ा सा कंट्रोल करके चलें और वाणी पर भी काबू करके चलें। आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, आत्मविश्वास काफ़ी अच्छा रहेगा। इस दौरान आप अपनी बौद्धिक क्षमता से सुखों का विस्तार कर पाएंगे। जब आप धैर्य बनाकर रखेंगे तो हर उलझन को दूर कर पाएंगे। आपको अपने जीवन में सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेंगे। सकारात्मक परिणाम मिलेंगे तो आपका मन भी प्रसन्न रहेगा। चौदह जनवरी को सूर्य का राशि परिवर्तन होगा और सूर्य मकर राशि में चले जाएंगे, जिससे मकर संक्रांति कहा जाता है। यहाँ जो सूर्य हैं वो आपके काम के प्रेशर को बढ़ा सकते हैं। काम का दबाव आपका काफ़ी बढ़ेगा। उच्च अधिकारियों के साथ संबंधों को मजबूत करना आपके लिए बेहद उचित रहेगा। उनके साथ अच्छी बॉन्डिंग बनाकर चलेंगे तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। अगर आप आयात निर्यात, एक्सपोर्ट इंपोर्ट के काम से जुड़े हुए हैं तो उनसे जुड़े लोगों को लाभ की स्थितियां मजबूत होती दिखाई देंगी, लाभ की स्थितियां बनती दिखाई देंगी। जो कपड़े के व्यापारी हैं उनको मध्य माह के बाद जबरदस्त लाभ के योग बन रहे हैं। IT क्षेत्र में विद्यार्थियों को पढ़ाई में अपने फोकस को बढ़ाना है। इस दौरान आप मेहनत करके आने वाले समय में अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हैं, अच्छे परिणाम प्राप्त कर सकते हैं। तो ये कई तरह के ऐसे योग बनाएगा महीना आपके लिए कि आप चाहें तो आप अपने जीवन में वो सब पा सकते हैं जो आप पाना चाहते थे। बस आपको थोड़ा सा धैर्य रखना है और आपको अपनी मेहनत पर ज़्यादा ध्यान देना है। इस महीने आपका कुछ प्रतिष्ठित लोगों से मुलाकात हो सकती है, संपर्क हो सकता है, जिससे आपके संपर्क बढ़ेंगे। तो कुछ महत्वपूर्ण कार्य मिलने या आगे बढ़ने के योग बन सकते हैं उनसे मिलकर। कुछ लंबे समय से अगर रुका हुआ धन था तो उसकी वापसी भी हो सकती है। यदि जातक सामाजिक कार्यों से जुड़ा है इस राशि का, तो उसकी उन्नति, प्रशंसा और ख्याति की स्थिति बनाएगी। सामाजिक मान सम्मान का योग भी है। लोग अपनी सूझबूझ से नए कार्य करने में सफल हो सकते हैं।
इस दौरान व्यापारियों को अगर पैसा कहीं इन्वेस्ट करना है, व्यापारियों के लिए समय बहुत अच्छा है, लेकिन अगर आप पैसा इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं तो अपने पैसे को सोच समझ कर लगाएं, तभी कार्य पटरी पर आएंगे और व्यापार को नई दिशा आप देने में सफल हो पाएंगे। तो आपको हर तरह से आप इस दौरान निवेश करने के बारे में अच्छे से सोच समझ कर आपको निवेश करना है। आपका कार्य सार्वजनिक स्तर पर आपकी छवि और आपके व्यक्तित्व के लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा। अगर भागीदारी में आप व्यवसाय करते हैं तो आपका गठबंधन जो है वो काफ़ी अच्छा रहेगा। इस दौरान आपके शानदार जनसंपर्क आपके कौशल और अपनी बेहतरीन छवि का प्रदर्शन करवा पाएंगे, जो आपको सफल और संतुष्टि देने वाले होंगे। ये महीना ऊर्जा से भरपूर भी रहेगा। कड़ी मेहनत आप करेंगे और उन कड़ी मेहनत से आप फ़ायदे भी कमा सकते हैं। काम के लिहाज से सफलताएं दिलाने वाला समय होगा और इस दौरान पारिवारिक जीवन, वैवाहिक जीवन, सुख सुविधाओं और सद्भाव को बनाए रखने के लिए बस आपको प्रयास करना है। आपकी राशि का स्वामी शनि है और शनि गुरु के साथ मकर राशि में बैठा है। इस महीने में शनि अस्त भी होने वाले हैं। तो ये जो शनि अस्त का समय होगा, ये कई तरह के परिवर्तन आपके जीवन में लेकर आएगा। विद्यार्थियों के लिए तो ये महीना बहुत अच्छा है और देखिए धन आने के लिए भी ये महीना अच्छा है, क्योंकि धन का अच्छा योग बनता नजर आ रहा है, धन लाभ होगा, स्वास्थ्य भी आपका ठीक रहेगा। लेकिन यहाँ महत्वपूर्ण है कि आप अपने क्रोध पर थोड़ा सा नियंत्रण बनाकर चलें। क्रोध पर नियंत्रण बनाएंगे तो आपके लिए बेहद अच्छा रहेगा। बॉन्डिंग सभी के साथ अच्छी बनाकर चलें, थोड़ा समय लें और विनम्रता से बात करें। किसी के चढ़ावे में आकर, किसी के बहकावे में आकर गलत कदम बिल्कुल ना उठाएं। फाइनेंस के मामले में अच्छा समय देखने को मिलेगा आपको। खर्चा भी होगा लेकिन फिर भी धन लाभ भी के योग भी आपको बनते हुए दिखाई देंगे। इस महीने आप सूर्यदेव को जल जरूर अर्पित करना शुरू करें और अपने घर के बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद जरूर लें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।